हेलो एवरीवन, मैं तेजस जाधव आप सभी का मेरे Code With Backbenchers इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। तो गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप ऐसे ही मेरे अच्छे अच्छे वीडियो के नोटिफिकेशंस पा सकें। तो गाइस, हम आज के वीडियो में एक नई ट्रिक देखने वाले हैं, ठीक है। तो हम हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं कि three ways to connect your internet to your PC, मतलब कि हमारे pc को Internet Connection ऑन करने के तीन अलग-अलग मेथड्स है, वो हम देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला मेथड कौन सा है हमारा, एक मिनट, सबसे पहला मेथड है हमारा वाईफाई। उसका बाद में, उसके बाद में सेकंड ऑप्शन है हमारा यूएसबी, और थर्ड और लास्ट ऑप्शन है हमारा ब्लूटूथ, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे हमारा वाईफाई। वाईफाई से कैसे हम Internet कनेक्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, मो, मोबाइल फ़ोन ओपन करना है, ठीक है। तो गाइस ये आ गए हम हमारे मोबाइल में। अब यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पे जाना है और नोटिफिकेशन पे जाने के बाद यहाँ पे ऊपर से आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको हॉटस्पॉट वाला ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। इस हॉटस्पॉट वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। अब यहाँ पे हॉटस्पॉट ऑन करने के बाद जो है आपको pc से उसे कनेक्ट करना है। तो अब देखो कि कोई कोई जो एंड्रॉयड फ़ोन होते हैं उसमें ऐसे नोटिफिकेशन में हॉटस्पॉट का ऑप्शन नहीं होता है, तो उन्होंने कैसे करना है। तो आपको क्या है, आपके मोबाइल की जो सेटिंग है उसमें जाना है। अब सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे देखो अदर वायरलेस कनेक्शन है। कहीं कहीं पे हॉटस्पॉट एंड इंटरनेटिंग होता है, कहीं कहीं पे अदर नेटवर्क्स होता है, कहीं कहीं पे हॉटस्पॉट एंड वायरलेस कनेक्शन होता है कहीं कहीं पे, ठीक है। तो वैसे आपको देख के उसके अंदर जाना है। अब यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। इसे क्लिक करना है और ये हमारे पर्सनल हॉटस्पॉट को ऑन कर देना है। जैसे ही यहाँ पे ऑन कर देंगे फिर हमें हमारे pc पे जाना है, ठीक है। ये देखो गाइस, हम हमारे pc में आ गए। अब यहाँ पे आने के बाद ये जो आपको सिंबल दिख रहा है ना, ये कनेक्शन का, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका जो हॉटस्पॉट नेम है वो यहाँ पे आ जाएगा, वाईफाई नेम, उस पर क्लिक करना है और कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखो ये आपको नेटवर्क सिक्योरिटी की पूछ रहा है, मतलब वो क्या है, आपका जो हॉटस्पॉट का पासवर्ड है वो यहाँ पे एंटर करना है। तो जैसे आप हॉटस्पॉट हमने ऑन किया था ना, उसी तरह से उसी के नीचे हमारा पासवर्ड लिखा हुआ होता है, बस आपको वो पासवर्ड यहाँ पे कॉपी करना है। मैं अभी यहाँ पे पासवर्ड लिख देता हूँ।
ठीक है, और यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। और इसे ये पूछ रहा है कि do you want to allow your PC to discoverable by other PC. हाँ, मुझे डिस्कवर करना है तो इसलिए मैं यहाँ पे यस कर दूंगा। अगर आपको नहीं डिस्कवर करना है तो नो कर दीजिए। अब देखो यहाँ पे स्टेटस क्या दिख रहा है, कनेक्टेड और सिक्योर्ड, ठीक है। और देखिए यहाँ का भी सिंबल हमारा चेंज हो चुका है। तो ये था हमारा हॉटस्पॉट connectivity, मतलब WIFI connectivity. अब हम देखते हैं यूएसबी connectivity. अब उसके लिए क्या है, हमारा हमको क्या करना है, जो हमारा चार्जिंग का जो केबल होता है उसका यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। अब इसे मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। तो गाइस उसके लिए हमें क्या करना है कि जो हमारा चार्जिंग का केबल है उसका वन साइड हमें pc पे कनेक्ट करना है और वन साइड हमारे मोबाइल को, ठीक है। अब मोबाइल को कनेक्ट करने के बाद हमारे जो मोबाइल की सेटिंग है उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद अदर वायरलेस कनेक्शन, जैसे हमने हॉटस्पॉट connectivity में किया था। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको USB Tethering का एक ऑप्शन दिख रहा है, तो उस पर उसे ऑन कर देना है। जैसे ही आप उसे ऑन कर दोगे, यहाँ पे, आ, आपका जो Internet Connection है वो ऑन हो जाएगा अपने आपके pc पे, ठीक है। मतलब क्या है कि आपका जो Internet Connection है वो ऑन हो जाएगा pc पे और आप इंटरनेट एक्सेस कर पाएंगे। तो ये था हमारा USB connectivity. अब इसके बाद में है हमारा Bluetooth connectivity. तो चलिए देखते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमारे मोबाइल में जाके जो हम नोटिफिकेशन में जाना है ऊपर, वहाँ पे ब्लूटूथ का ऑप्शन है उसे क्लिक कर देना है। अब ब्लूटूथ का ऑप्शन क्लिक करने के बाद उसी तरह से हमें सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद में अदर वायरलेस कनेक्शन में जाना है। अब यहाँ पे देखो Bluetooth Tethering का ऑप्शन दिख रहा है आपको, ठीक है। तो उसे आपको ना ऑन कर देना है। इस तरह से आपको Bluetooth Tethering को ऑन कर देना है। जैसे आप Bluetooth Tethering को ऑन करेंगे फिर आपको pc में जाना है और वहाँ पे कुछ सेटिंग करनी है। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको। तो गाइस जैसे आ, आप अपना यूएस Bluetooth टेथरिंग ऑन कर देंगे तो आपको pc में आना है Computer पे, और यहाँ पे आपको जो एरो बटन है इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे ब्लूटूथ डिवाइस पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड अ ब्लूटूथ डिवाइस यहाँ पे जाना है। तो देखो गाइस, अगर आपके pc या laptop में ब्लूटूथ का हार्डवेयर या ब्लूटूथ का ड्राइवर इंस्टॉल है तो ये आप Bluetooth Internet Connection use कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं कर सकते। फिर यहाँ पे ऐड ब्लूटूथ का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे ब्लूटूथ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको जो अवेलेबल डिवाइसेस है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। फिर आपका जो डिवाइस है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे ठीक है। तब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है वो, enter the pin for your, ये डिवाइस नेम दिखा रहा है, उस, उसके लिए आपको पिन एंटर करने को बोल रहा है। अब कभी-कभी क्या होता है कि वो डायरेक्टली आपको पिन दे देता है और वो पिन आपको मोबाइल में एंटर करना पड़ता है। अब यहाँ पे मैं एक पिन डिसाइड करूँगा, जैसे मैं यहाँ पे पिन डिसाइड कर दूँगा, ठीक है, ये मेरे मोबाइल पे नोटिफिकेशन भेज देगा पिन एंटर करने के लिए।
अब देखो भाई, हम हमारे pc मोबाइल में आ गए। अब यहाँ पे क्या करना है, जो हमने pc में पासवर्ड की सेट की थी वो यहाँ पे एंटर करनी है। जैसे हम यहाँ पे एंटर करेंगे, पेयर पे क्लिक कर देना है। पेयर पे क्लिक करने के बाद हमारा जो मोबाइल है ना, वो ब्लूटूथ है, वो pc से कनेक्ट हो गया है। ठीक है, हम चलिए अभी pc पे जाते हैं।
ये देखो गाइस, यहाँ पे देखो यहाँ पे लिख के आ रहा है your device is ready to go, मतलब क्या है, हमारा जो डिवाइस है वो पेयर हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसे क्लोज कर देना है, यहाँ से इसे भी क्लोज कर देना है। तो फिर से, फिर से हमें ना इस एरो पे क्लिक करना है। एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्लूटूथ पे राइट क्लिक कर देना है। फिर अब यहाँ पे हमें join a personal area network इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे कंट्रोल पैनल आपको ओपन हो जाएगा। फिर ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे देखो आपके जो अवेलेबल डिवाइसेस है वो दिखेंगे। अब इस पर राइट क्लिक कर देना है आपको, आपके जो डिवाइस है उस पर यहाँ पे कनेक्ट यूजिंग का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे एसेस पॉइंट पे क्लिक करना है। जैसे आप एसेस पॉइंट पे क्लिक करोगे आपका जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। और ये देखो यहाँ पे जो सिंबल है वो भी चेंज हो चुका है। तो ये थे हमारे तीन अलग-अलग मेथड्स जिससे हम हमारे Internet Connection कर सकते हैं हमारे pc पे। तो गाइस अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आ गया हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। और हाँ, अगर गाइस आप मेरे चैनल पे नए हो या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप ऐसे ही मेरे अच्छे अच्छे वीडियो के नोटिफिकेशंस पा सकें। तो गाइज़ मेरे वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो और मुझे अच्छे अच्छे व्यूज़ और लाइक्स दे दो। Thank you.